हेलो नमस्ते अव्रिवन मेरा नावीने महरा है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल सेलर सोल में स्वागत हैं आज का हमारा लीडियो शिप के उपर है कि जहाज अंदर से कैसा दिखता है चलिए मैं आज आपको घर बैठे जहाज की शेर करवाता हूँ मैं आ गया हूँ जहाज के टॉप मॉस्ट फ्लॉर पे जिसको हम मंकी आलेंड भी बोलते हैं यहाँ पे सैटलाइट कई टाइप के अंटेना प्रडार और मैगनेट कमपास फ्लैक देख क्या आपको पता चली गया होगा कि हभी हम इंग्लेंड में हैं जिहां हम इंग्लेंड म जिसमें हम ड्राइक कार्वो लोड करते हैं यह विल हाउस है जिसे हम ब्रीज भी बोलते हैं जहाज का पूरा कंट्रोल यहीं से होता है यहां पे हैं रडार, एकडिस, स्टेरिंग, और सभी लाइट के स्विचेज, यहां पे चार्ट रूम है, रेडियो रूम भी यहीं है यह steering है जिससे जहाज को आप जानते हैं steering का क्या काम होता है अभी हम बाहर boat deck पे आ गए हैं यह rescue boat है यह life raft है rescue boat का use search and rescue operation में किया जाता है यह life boat है जब जहाज दूबने लग जाता है तो हम इसका use करके बाहर आ जाते हैं यह aft station है यहाँ पे कुछ रशिया है जिससे जहाज को port पे बांद आ जाता है चलिए अभी man deck पे चलते हैं यह bunker point है यहाँ से fuel लिया जाता है यह man deck है जहाज के left side को port side बोलते हैं और right side को stubborn side बोलते हैं हम left side से forward की तरफ जा रही है यह gangway है जो जहाज पे आने जाने के लिए काम में लिया जाता है यह ship के cranes है जो जहाज में कार्बो लोड और अनलोड करने के काम में आती हैं अभी हम आ गए हैं forward station पे जिसको fox लवे बोलते हैं यहाँ पे हैं दो anchor और कुछ ropes जैसे मैंने आपको पहले बताया ropes का use जहाज को port पे जट्टी के साथ बानने में काम में आता है यह है print store जब हमारे पास time बचता है तो हम जहाज पे print भी करते हैं नौर्मली रोज यह टाइम बच जाता है यह इतना पेंट हम कर देते हैं यह स्योटू रूम है अगर जहाज में आग लग जाए तो स्योटू गैस रिलीज की जाती है यह forward boson store है जिसमें कुछ टूल्स कुछ रॉप्स और कुछ जरूरी चीजे रखी जाती है अभी हम जहाज के accommodation एरिया में जा रहे हैं यह जहाज का front accommodation पिक्चर है अभी हम man deck में अंदर की तरफ जा रहे हैं यहाँ पे यह ships office है यह क्रू लॉंड्री रूम है यहाँ अपर टेक में इलेक्ट्रिक store है यह सामने बत्ती साब रहे हैं कैसे हो यह जहाज का chemical store है जहां पे जाज पे काम आने वाला अलग अलग टाइब का chemicals रखा है यह रॉप स्टोर है रॉप स्टोर में वहीं डेक्ट पे काम आने वाली कुछ चीजें रखी हैं जैसे ग्रीस कुछ पाइप्स और टूल्स कि यह जहाज का मैंने विद्ध रूमा कुल की है चलिए अब यह मैं आपको दिखाता हूं जहाज का एंजिन कैसा होता है यह जहाज का एंजिन रूम है शीडियों से नीचे जाएंगे यह मैंने इंजिन है यह एंजिन कंट्रोल रूम है हमारे इंजिनियर्स यहाँ बैठे बैठे जहाज के मैंने इंजिन जनेटर्स के पारामेटर्स पे नजर रखते हैं चलिए हब बाहर चलते हैं मैं आपको भी काता हूं, यह मैन इंजिन है वहाँ पे तीन जननेटर है जो प्लाइट की सप्लाई करते हैं कि अब हम पुप डैक में आ गए हैं यहाँ पे क्रूस के कैबिन्स हैं यह से क्रूर मश्रूम है कि यहाँ पे मेस्रूम के अंदर से ये पेंट्री रूम है ये ओफिसर मेस्रूम है अभी हम गैली में आ गए हैं जिसको हम कीचन बोलते हैं ये हमारे ओमकरनाथ पापड बना रहे हैं चिफकुक आज हमें बिरियानी खिलाएंगे अभी मैं आपको दिखाता हूँ जहाज पे क्रू का केबिन कैसा होता है एक टेबल एक चेर एक सोफा एक बैड मेरा फ्रंट फेसिंग रूम है जहाँ से जहाज साब दिखाई देता है एक अटेज बातरूम टोइलेट भी होता है चलिए अब उपर वाले डेक में चलते हैं ये बोट डेक है यहाँ पे कुछ ओफिसर्स के कैबिन है होस्पिटल भी यहीं पे है जिसका इंचार्ज सेकंड ओफसर है यहाँ कैप्टन डेक, कैप्टन डेक में कैप्टन, चीफ इंजिनियर, ओनर, पाइलेट के कैबिन्स होते हैं हेलो, वेल्कम बैक, आपको मेरे वीडियो पसंद आया होगा फिर भी अगर आपको कोई कमी नजर आती है तो प्लीज मुझे जरूर बताएं थैंक यू, बाई